एक नई वीडियो और एक नई अपडेट में अगर आपने चैनल पर पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करके आल पर जरूर स्लैक कर लीजे ताकि जितनी भी वीडियो जो मैं अपलोड करूँ आप लोगों तक नॉटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंचाए बात करेंगे बिलस इंट्रनेशनल सर्विसिस के जिसके अंदर 6% से ऊपर की शांदार तेजी आप लोगों को देखरे को मिल रहा है साड़े 6% के आसपास का उचान है इंट्रडे हाई 270 प्लस जो है स्टॉक ने आज के दिन में लगाया ह परसनली जो है स्टॉक पंदर मैं खुद भी इंवस्मेंट करके रख्या हूँ पिछले साल की मेरी इंवस्मेंट है जो कि आज के दिन मेरी और्मस्ट डबल हो चुकी है कंपनी अच्छे है क्योंकि एक मातर ऐसी कंपनी है जो कि ऑनलाइन वीजा सोर्सिंग का का काम करती है रिसेंटली जब केनाडा के साथ में थोड़े से खराब हुए थे इंडिया के तो कैनेडियन जो वीजा था इसको पाबंधी उसको पर पाबंधी देखने को मिली थी जिसके बाद जो हमें स्टॉक में करेक्षिन देखने को मिली 200 जो है अनुमान था कि गिर सकता है लेकिन 300 के लेवल से stock में 250 के आसपास तक की correction आई और उसके बाद से recovery दिखाई stock ने और आज की दिन में भी एक बहुत बड़ी वज़ा है जिसके लिए स्टॉक ने साढ़े 6% की तेजी hold कर रखी है पांस दिन की बात करें तो stock में 10% के आसपास के एक बार अप्रेल महिने में और एक बार दिसमबर एंड के आसपास दिया तो दो बार company bonus दे चुकी है काफी अच्छी growth company में देखने को मिल सकती है एक साल के overall returns की बात करें तो 66% पांच साल की बात करें तो 700% के आसपास के returns जो है BLS International अभी तक अपने maximum returns में investors को बना कर भी दे चुका है तेजी के पीछे जो वजय है उसको जाने तो देखें बेरस international wins शेंजियन global visa outsourcing contract for Slovakia stock up 6% as per industry data 2.64 million tourists travel to Solovakia in 2021 and the numbers are expected to increase in line with the travel trends और उसको जो है यहाँ पर आज के दिन में BLS international services limited on monday october 16th said it has run the St. John global visa outsourcing contract in 18 countries with over 54 offices with this new contract BLS international will be entrusted with the responsibility of not only offering tourist visa services and business visa services but also national visa services all with the aim of facilitating seamless travel and immigration processes the company informed the stock exchanges that as per the industry data 2.64 million tourists travel to Solovakia in 2021 and the numbers are expected to increase in the travel trends तो बड़ा momentum है यहाँ पर stock में जो की further rally जो है enjoy कर सकते हैं जो अलरड़ी इंवेस्ट करके रखे हुए हैं company अच्छे थे कंपनी में कोई बुराई नहीं है मैंने पहले भी stock को काफी बार कवर किया है बताया भी है कि मैं personally stock के अंदर खुद भी investment करके रखा हूं जो आज की रिटे मेरी almost double हो चुकी यानि कि 100% के असपास return से लास्ट येर के साब से तो लॉंटर में कहीं न कहीं एक अच्छा return तो बना कर दे पाना चाहते हैं तो वीडियो के description box में आप लोगों को मेरे free telegram group का link मिल जाएगा जिस पे मैं daily एक से दो डेमो कॉल देता हूं और इस एक से दो डेमो कॉल से आप profit plus learning दोनों ही कर सकते हैं और telegram channel का link जो है आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा buying and selling and pressure की बात करें तो 4,15,000 shares जो है buying order में है और almost 55,000 shares जो है हमें selling order में देखने को मिल रहे हैं ऐसे में अगर quantity की बात करें ट्रेड की almost 3,80,000 की quantity BSC पे ट्रेड हुई है और delivery देखें तो almost 1,50,000 की delivery BSC पे देखने को मिल रही है September quarter के हिसाब से अगर हम earnings की बात करें तो जो promoters का data है वो decrease हुआ है September quarter में 71,68% से घटकर 71,52% रह चुका है FIs का जो data है उसकी भी बात करें तो 8,46% से घटकर 7,60% हुआ है और mutual funds का जो holding है वो 0,03% से बढ़े कर 0,04% हो चुकी है हला कि company ने अभी तक अपने quarter के number पेश नहीं की है कि कैसे कुछ numbers company अपने पेश करेगी और कहीं कहीं अच्छी खासी holding और अच्छी खासी company की growth stock को आने वाले time में 300 प्लस भी लेकर जा सकते है इसके लिए इंदजार करें quarter two के numbers का बड़ा update है आज के दिन में एक बड़ी outsourcing जो है आज के दिन में वीजा की वो company को order मिला है और जिसके बज़स स्टॉक नहीं almost 6,7% के आसपास की तेजी दिखाई है